नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पवन चाकड़ा और आप देख रहे हैं अपना चैनल helpinhindi. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं UP Board Result 2024 के विषय में। जितने भी छात्र या छात्राएं जिन्होंने यूपी बोर्ड का एग्जाम दिया था उनके लिए बहुत ही गुड न्यूज आने वाली है, क्योंकि वो बहुत ही बेसब्री से अपने UP Board Result का इंतजार कर रहे हैं। आप 10th class का एग्जाम दिए हो, आप 12th class के एग्जाम दिए हो, हम दोनों के लिए अपडेट लेकर आए हैं। उत्तर प्रदेश सरकार या माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अपने रिजल्ट बनाने में लगी है। आज हम बताएंगे कि किस तारीख तक आपका यूपी बोर्ड का रिजल्ट अपडेट किया जाएगा और आप कैसे अपने घर बैठे मोबाइल फोन से ही यूपी बोर्ड का रिजल्ट देख पाएंगे। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है, इसके बिल्कुल नहीं करना है, स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक देखना है। तो चलो पूरा डिटेल के लिए हम आपको ले चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो दोस्तों यहाँ पर आने के बाद आपको लिखना है UP Board Result. जैसे आप लिखेंगे तो आपको कुछ अपडेट मिलेगी, जैसे कि आप अमर उजाला का अपडेट देख सकते हैं, जागरण का अपडेट देख सकते हैं और बहुत सारे अखबारों का अपडेट देख सकते हैं। तो अगर मैं अमर उजाला के ऑफिशियल website पर आता हूं तो यहाँ पर देख सकते हैं पूरा डिटेल यहाँ पर दिया है। तो जैसे दोस्तों मैं अमर उजाला की ऑफिशियल website पर आऊंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं UP Board Result 2024 live update जारी होने जा रहा है। यूपी बोर्ड का रिजल्ट जानिए किस डेट को होगी घोषणा। तो यहाँ पर देख सकते हैं यूपी बोर्ड 10th और 12th result 2024 date time live update. UP board कक्षा 10वीं और 12वीं के छात्र बेसब्री से रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। इस साल 55 लाख से ज्यादा छात्रों ने यूपी बोर्ड हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की परीक्षा दी थी। छात्रों इंतजार जल्दी से खत्म होने जा रहा है। बोर्ड रिजल्ट जारी करने की तैयारी कर रहा है। यूपी बोर्ड इस बार 25 अप्रैल से पहले रिजल्ट जारी कर सकता है। दोस्तों आज अगर हम बात करें 13 अप्रैल हो चुका है, 25 अप्रैल तक आपका रिजल्ट आ सकता है। अभी क्या हो रहा है दोस्तों, मूल्यांकन कार्य मार्च के आखिरी तक पूरा कर लिया गया था। रिजल्ट जारी होने पर छात्र बोर्ड की आधिकारिक website के माध्यम से अपना रिजल्ट देख सकेंगे। रिजल्ट की तारीख यूपी बोर्ड के सचिव दिव्यकांत शुक्ला के द्वारा जारी की जाएगी। तो अभी दोस्तों जो लगभग 55 लाख विद्यार्थी हैं 10th और 12th के, उनका 25 अप्रैल तक दोस्तों रिजल्ट लाइव हो जाएगा। हाई स्कूल और इंटर का एक साथ रिजल्ट आने वाला है। वहीं दोस्तों यदि हम हिंदुस्तान के ऑफिशियल website पर आए तो यहाँ पर भी कुछ अपडेट दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यूपी बोर्ड हाई स्कूल और इंटर रिजल्ट 25 अप्रैल से पहले जारी कर दिया जाएगा। बोर्ड ने रिजल्ट तैयार करने का काम काफी हद तक पूरा कर लिया है। यूपी बोर्ड अब 10वीं और 12वीं के विद्यार्थियों के अंकों का मिलान कर रहा है। जिस किसी परीक्षार्थी के अंक नहीं मिल रहे उनके स्कूल से संपर्क कर चेक किया जा रहा है। सूत्र के अनुसार परिणाम 2 सप्ताह में घोषित हो जाएंगे। इस साल बोर्ड के इतिहास में रिकॉर्ड सबसे कम समय 12 कार्य दिवसों में परीक्षा कराई गई थी। परीक्षा में 32 1,04,008 परीक्षार्थी हाई स्कूल में अप्रॉक्स इतने गैर हाजिर रहे। परीक्षा छोड़ने वाले की संख्या 3 सालों में सबसे कम थी। तो दोस्तों कुल मिलाकर आपने देखा कैसे आप अपने यूपी बोर्ड का रिजल्ट की जो डेट है वो 25 अप्रैल के पहले आपको घोषित कर दिए जाएंगे। तो आप बिल्कुल अपनी नज़रें गड़ा कर रखिएगा और मैं जल्दी जिस दिन बोर्ड जारी होगा यूपी बोर्ड का रिजल्ट मैं आपको अपडेट दूंगा और डिस्क्रिप्शन में लिंक देकर एक लिंक पर क्लिक करके आप अपने 10th या 12th का रिजल्ट आसानी से देख पाएंगे। तो ये पूरा अपडेट था उन छात्रों के लिए जो अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, उनको 25 अप्रैल तक और इंतजार करना होगा और इसके बाद उनका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा।